नमस्कार दोस्तों मैं हूँ नलिनी मलकानी नलिनी की रसोई में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं पार्टी के लिए कोर्स बनाने जा रही हूँ रेसिपी का नाम है चिल्ली कमल कक्डी सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन दबाना न भूलें ताके आपको हर नई रेसिपी का मैसेज तुरंत मिल जाए आए तो शुरू करते हैं उससे पहले उसकी सामगरी देख लेते हैं 1500 ग्राम कमल कक्डी एक बड़ा चमच लसन बारीक कटा हुआ एक बड़ा चमच अद्रक बारीक कटा हुआ 4 हरी मिर्च लंबाई में कटी हुई नमक स्वात की अनुसार एक बड़ा चमच टमाटर का सॉस एक बड़ा चमच सोया सॉस आदा छोटा चमच काली मिर्च पाउडर एक बड़ा चमच कॉन फ्लार एक बड़ा चमच सफेद सिरका एक कटोरा हरी पीली और लाल शिमला मिर्च चोको टुकडों में कटी हुई एक प्यास गुलाई में कटा हुआ एक कटोरी हरा प्यास छोटे टुकडों में कटा हुआ दो बड़े चमच तेल और पानी सबसे पहले कमल ककड़ी को सावदानी से चुरी की सायता से चील देंगे इसी तरह हम सारी कमल ककड़ी को चील देंगे अब इसके पतले-पतले स्लाइसिस कर देंगे और साब पानी में डाल कर इसे अच्छी तरह दो लेंगे अब एक कोकर में कटी हुई कमल ककडी, थोड़ा पानी और थोड़ा नमक डाल कर अच्छे से मिला लेंगे और तीन से चार सीटी बजने तक इससे पकने देंगे अब एक कडाई में दो बड़े चमच तेल, लसन, अदरख और हरी मिर्च डाल कर दो मिनिट तक सौते कर लेते हैं अब इसमें सोया सौस, उबले हुए कमल ककडी, नमक, काली मिर्च पाउडर और सफेद सिर्का डाल कर मिला लेते हैं अब इसमें शिमला मिर्च, प्याज और टमाटर का सौस डाल कर अच्छी तरह मिला देते हैं अब एक कटोरे में एक बड़ा चमच कॉन फ्लार और थोड़ा पानी डाल कर एक गोल तयार कर लेते हैं अब इसे पैन में डाल देते हैं और अच्छी तरह मिला लेते हैं अब इसमें हराप्यास डाल देते हैं और दो मिनिट तक इसे पकने देते हैं स्वादिश्ट और फाइबर से बरपूर चिली कमल ककडी सर्व करने के लिए तैयार है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरफ सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूले लाइक करें और अपने दोस्तों और रिष्टेदारों को शेर करें इस तरफ मेरी दूसरी रेसिपीस को देखने के लिए क्लिक करें मैं जल्दी ही नई रेसिपीस के साथ लोटूँगी तब तक आप अपना और अपने परिवार का खयाल रखें स्वस्त रहें तंदुरुस्त रहें और खुश रहें नलीनी की रसुई देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद